Hello everyone, welcome to easy way commerce classes. मैं हूं तबिता और गाइज आज की इस वीडियो में हम class 11th एंड 12th का टाइम टेबल कैसे बनाएं वो सीखेंगे। काफ़ी सारे स्टूडेंट इस बात को लेकर परेशान हैं और क्वेश्चन कर रहे हैं कि मैम हम किस तरीके से अब पढ़ाई करें, किस तरीके से अपना टाइम टेबल है, कितना टाइम हम पर सब्जेक्ट को दें। तो सबसे पहली बात तो गाइज मैं आप लोगों को कहूँगी कि कितने स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अभी तक टाइम टेबल बनाया लेकिन उसे फॉलो नहीं किया, एक या दो दिन किया होगा, उससे, उससे के बाद नहीं किया। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स जो टाइम टेबल वो खुद बनाते हैं उसे फॉलो नहीं करते और कुछ स्टूडेंट्स हैं जो उसे फॉलो करते हैं। ऐसा क्यों हो पाता है? ऐसा क्यों होता है कि आप टाइम टेबल जब बनाते हो तब बड़ी शिद्दत से बनाते हो कि भाई अब तो हमने पढ़ना है, अब तो हमने जी जान लगा देना है, लेकिन दो या तीन दिन के बाद वो कहाँ पे पड़ा होता है हमें पता ही नहीं होता। तो गाइज उसके पीछे का रीज़न क्या है? तो गाइज उसके पीछे का रीज़न ये होता है कि जो हम टाइम टेबल बनाते हैं, जो भी आप टाइम टेबल बना रहे हो वो टाइम टेबल में आप टाइम तो डिसाइड कर देते हो, जैसे कि भाई मैंने Accounts दो घंटे पढ़नी है, बिजनेस दो घंटे पढ़नी है, Economics डेढ़ घंटे पढ़नी है, इंग्लिश डेढ़ घंटे, मैथ्स है तो उसे भी दो घंटा टाइम देना है। टाइम तो हम अलॉट कर देते हैं, बट हमारे टाइम टेबल में हमारा एम जो है वो कहीं पर मेंशन नहीं होता कि इस दो घंटे में हमें करना क्या है, इस दो घंटे में हमें करना क्या है। और जब हमें यही नहीं पता होता करना क्या है, कितना टारगेट हमें अचीव करना है वही नहीं पता, तो हमारा टाइम टेबल फॉलो नहीं किया जाता। तो आज मैं आपको गाइस बताऊंगी कि आपको किस तरीके से अपना टाइम टेबल बनाना है और उसे फिर आप फॉलो भी करोगे। तो सबसे पहले गाइस जो भी आप अपना टाइम टेबल बनाओगे आप उसमें टाइम बाद में डिसाइड करोगे, पहले अपना टारगेट डिसाइड करोगे। क्या डिसाइड करोगे? अपना टारगेट। टारगेट में क्या आपने डिसाइड करना होता है गाइस कि कितने Accounts के चैप्टर है आपके, class 11th में हो या 12th में हो, कितने चैप्टर हैं जो अभी आपके इनकम्प्लीट हैं, जो आपने इस वीक, यानी कि जो भी आप टाइम टेबल बना रहे हो मंथ का नहीं बनाना, पर वीक का बनाना है, यानी कि वीक वाइज आपको टाइम टेबल बनाना है। तो इस वीक आपका क्या टारगेट है, Accounts में आपको कितने चैप्टर कंप्लीट करने हैं। लाइक सपोज आपको दो चैप्टर करने हैं, ठीक है, हो सकता है चैप्टर टू एंड थ्री। ट्वेल्थ वालों का अगर मैं बोलूँ, हो सकता है जैसे कि आपको गुडविल या एडमिशन करना है या चेंज इन पीएसआर या शेयर्स करना है, कुछ भी। और 11th में जैसे कि बीआरएस करना है, डेप्रिसिएशन करना है, कुछ भी। तो आपको सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कौन से चैप्टर कितना बड़ा है, कितना समय ले लेगा हमारा, ठीक है। जैसे कि 12th में शेयर चैप्टर काफ़ी लेंदी है तो हफ्ता तो हमें उसे देना पड़ता है। और अगर मैं बात करूँ class 11 में डेप्रिसिएशन लेंदी चैप्टर है, उसमें भी हमारे four to five six days seven days निकल जाते हैं प्रैक्टिस करने में।
तो ये लेंदी चैप्टर में आते हैं। आसान चैप्टर है तो भाई दो या तीन दिन में हो जाएगा। तो सबसे पहले अपना टारगेट फिक्स करो कि मुझे करना क्या है, मुझे कौन से चैप्टर है जो कंप्लीट करने हैं। ठीक है, जब आप वो चैप्टर डिसाइड कर लोगे, तब आप डिसाइड करो कि मुझे हफ्ते में, यानी कि पूरे एक वीक में मुझे कितना घंटा पर डे देना है। लेट सपोज आपने Accounts के लिए बोला ढाई घंटे, ठीक है, फिर उसके बाद रखो बीएसटी का टारगेट। आपका बीएसटी का टारगेट कितना है, चैप्टर वन टू थ्री मुझे कवर करने हैं इस वीक, तो मुझे डेढ़ से दो घंटा या दो घंटा तो मुझे मिनिमम देना ही देना है अपनी बीएसटी को। इसी तरीके से आप अपने Economics का भी एम तैयार करो कि मुझे अपनी कौन सी बुक के कितने चैप्टर्स करने हैं। इंग्लिश भी है, मैथ्स है, आईपी है, फिजिकल एजुकेशन है काफ़ी स्टूडेंट्स के पास। तो आपको एक पेज पर सबसे पहले ये चीज़ें मेंशन करनी है कि आपके पास सब्जेक्ट्स कौन से हैं और उस वीक आपका टारगेट क्या है, आप करना क्या चाहते हो। अभी जैसे अब मैं ये कहूँ कि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स होंगे जिनकी Economics कंप्लीट हो रखी होगी, तो उन्हें सिर्फ रिवीजन की ज़रूरत होगी, राइट। तो उन्हें Economics को वो कम समय दे सकते हैं। कई होंगे स्टूडेंट जिनकी बीएसटी कंप्लीट हो रखी है, तो वो बीएसटी को कम समय दे सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने आप को जज करना है। हर एक स्टूडेंट अलग-अलग स्टेट पर होगा, मतलब किसी स्टूडेंट का कुछ कंप्लीट होगा, किसी स्टूडेंट कोई चैप्टर में आ, मतलब कर रखा है, किसी चैप्टर में बहुत अच्छा है तो किसी सब्जेक्ट में डाउन होगा, है ना। तो आपको अपने हिसाब से देखना है कि मैं कौन से सब्जेक्ट में मेरी अभी परफॉर्मेंस मुझे अप करने की ज़रूरत है, कौन से सब्जेक्ट में मैं अप टू मार्क हूँ, तो ये आपको खुद डिसाइड करना है। आपको अपने टारगेट, सबसे पहली चीज़ टारगेट फिक्स करना है कि मुझे इस वीक करना क्या है, मुझे इस वीक कौन कौन से चैप्टर्स हैं वो लिखो उनके आगे कि मुझे इस हफ्ते करने हैं। फिर डिसाइड करो कि ये कितने घंटे मुझे एक दिन में पढ़ना पड़ेगा, तब जाके वो चैप्टर होगा। और अगर आपको ये डिफिकल्टी आ रही है कि भाई मुझे नहीं पता ये चैप्टर कितने दिन में होगा, तो मुझे मैसेज करो, इंस्टाग्राम पर मैसेज करो, youtube पर कमेंट करो कि मैम आप बताओ ये चैप्टर मैं कितने दिन में कर सकता हूँ। हमारे लिए, आप लोगों के लिए तो वो न्यू सब्जेक्ट है, न्यू टॉपिक हो सकता है, लेकिन मेरे लिए तो पहले का है। तो मैं आपको बताऊंगी कि आप इतने घंटे अगर इतने दिन दोगे तो वो, वो चैप्टर आप बहुत आसानी से कर पाओगे। तो इस तरीके से गाइस आप अपना टाइम टेबल बनाओ, तभी उसे आप फॉलो कर पाओगे। सो, आपको पर वीक का अपना टाइम टेबल बनाना है, महीने का नहीं बनाना, हफ्ते का टाइम टेबल बनाना है और उसे फॉलो करना है। और कोई भी डाउट आता है, कोई भी टाइम टेबल बनाने में दिक्कत आती है, मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करो या फिर youtube पे कमेंट करो। I will answer your questions. और अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो share with me. Thank you.